पर साथ हम बात करें के distance of point from line यह नहीं हम देखते हैं जी के अगर एक point given हो जैसे कि find distance between point 64 and line y is equal to x plus 4 इन दोने के दोने distance क्या होगा इसको हम थोड़ा सा plot कर लेते हैं ताकि हमें थोड़ा idea बहतर हो जाए let's say ये मेरे पास y axis है this is y axis चोड़ा सा बहतर बनाते हैं this is y axis और ये मेरे पास जो है वो चलें ये मेरे पास जो है वो x axis है ठीक है अब यहां पर let's say हम इसके जो coordinate से लिखते हैं x axis and y axis अब इसमें roughly देखें 0.64 कहां पर लाई करता हम यहां पर point plot कर लेते हैं अगर यह one है यह two है three four five and six and इसको देखें तो one two three and four तो गरीब बन यह point जो है वो यहां पर लाई करता है ठीक है यहां पर इसका मतलब point six four जो है वो यहां पर लाई करता है और line भी हम roughly draw कर लेते हैं y is equal two x plus four mean के इसका four intercept है ठीक है y is equal mx plus c की form है अगर आप देखें तो c जो है वो intercept है तो इसका मतलब line जो है वो यहां से पास करेगी ठीक है अब इसकी slope कितनी है two यहां एम is equal two होने का मतलब क्या two by one mean के जो rise है वो two है और run जो है वो one है तो mean के अगर run one करेंगे रवन होगा तो rise one and then two होगा तीक है तो basically जो line होगी हो हमारी इस ता से पास करेगी यह हमारे पास जो है वो इसके हमने line draw कर लिए rough सी थोड़ी सी हम बहतर draw कर लेते हैं बहतर नहीं बन रही भी चलें लैट से लैट से यही line है जिस हम सपोज करें ठीक है बलके दादा टेड़ी बन के इसको थोड़ा बेहतर कर लेते हैं चलें लैट से यह line है हमारे पास ठीक है अब अगर अब देखें distance is in between यह line की equation a line which is y is equal to y is equal to 2x plus 4 और वो जो है वो given point है अब दे आप इस distance को किस तर से fine root किया जा सकता देखें, इस distance को fine root करने का बड़ा simple तरीक है कि अगर आप देखें तो यह भी हमारे पस basically a sort of line अगर आप इसको extend कर दें तो यह भी 1 line है ठीक है, अगर आम इसको extend कर दें तो यह भी 1 अब यह इसका point q जो है वह point of intersection huh point q जो है लाइन L2 जिसके ओपर point P46 लाए करता है उसकी equation हमारे पास नहीं है अब इसकी equation को final करना एक जो है वो मुश्किल बात बिल्कुल भी नहीं आप जानते हैं फिकास हमारे पास जो है वो point given है और इस line की slope चाहिए इस line की slope चाहिए अभी चुके दोना perpendicular है जब मैंने बोला perpendicular distance final करेंगे तो उसका basically purpose यहीं था कि हमारे पास बड़ा easily हम इसको final कर सकते हैं क्या करेंगे हम simply करेंगे जी कि हमें पता है जो M1 times M2 होता है 1 के equal minus 1 के equal होता है यह अगर दो lines perpendicular हो तो let's suppose यह line L1 है इसकी slope M1 है line L2 है इस इसका मतलब है M2 किसके equal आ जाएगा minus 1 over M1 what is M1 यह तो आपके पास M1 तो given है slope 2 थी यह इस given line L1 की slope 2 है तो M2 की slope कितनी हो जाएगी minus 1 over 2 minus 1 over 2 इसका मतलब है जब इसकी slope भी हमारे पास आ गी है तो अब Y is equal to Mx plus C हम intercept fine out करेंगे सबसे पहले यह line जो है वो Y axis को किस point पर touch अगर आप यहां पर देखें तो Y axis को definitely 4 से above touch कर रही है तो इसका मतलब है कि यहां से हम fine out कर सकते हैं Y put करें Y कितना है Y have 4 4 is equal to M कितना है इस line का minus half ठीक है negative half Nx कितना है Xf6 आप देख लें यानि हमने क्या किया Y is equal to Mx plus C में Y given है इस point पर जो इस line के पर जो point है यह उसका एप Apsissa ordinate की जगा ordinate, Apsissa की जगा Apsissa, I mean slope की जगा slope और Apsissa की जगा Apsissa, Apsissa कितना है 6 plus C, so 2 1 times or 2 3 times, so minus 3 आगया, so 4 minus 3 जगा plus 3 which is equal to C, this implies that C is equal to 4 plus 3 which is equal to 7, यह कितना आगया 7, slope यह intercept यह 7, इसका मतलब है इस line की equation क्या होगी, मैं इसको select करना चाहरा था, इस line की equation क्या होगी, देखें इस line की equation जो है, मौलूम करनी अब बहुत असान है, हम याद रहें कि intercept इसकी 7 है, intercept इसकी क्या है, 7 or slope minus half, ठीक है, intercept 7, slope minus half, तो इसका मतलब यह हुआ, कि इसकी equation होगी, y is equal to, y is equal to minus half, minus half, x plus 7, यह इसकी equation है, इस line की equation है, और जो line L1 है, ठीक है, वो equation given इसकी, y is equal to 2x plus 4, 2x plus 4, अब हम क्या करेंगे, यहाँ से अब subtract कर दे, यहाँ से अब subtract कर दे, यहाँ से अब subtract कर दे, बिकास हमें point of intersection चाहिए, यह दोनों line की equation, equation 1 and 2, this is equation 1 and equation 2, so हम simply बोलेंगे, solving equation 1 and 2, subtract करने से क्या होगा, y जो है, वो cancel out हो जाएगा, तो यहाँ से y cancel out, 0 is equal to minus half x minus 2x and 7 minus 4 is plus 3, 7 minus 4 is plus 3, ठीक है, अब अगर आप देखें, तो 3 को दे रेने दे, half x को दे ले आएं and minus 2x को दे ले ले आएं तो plus 2x हो जाएगा, is equal to 3, अब अगर आप देखें तो इसको denominator को equal करें, because, इसको 2 से multiply करेंगे, sorry, color यहाँ पर change कर लेते हैं, इसको 2 से multiply करेंगे, और इसको भी 2 से divide भी करेंगे, तो 2 2s are 4x over 2, यह भी x over 2 है, यह 4x over 2 है, तो यहाँ जाएगा, x plus, x plus, 4 plus, 4x plus 1x, I mean 2 2s are 4x, पहले यह चले हैं, पहले अभी हम इस तरह से लिखते हैं, is equal to 3, so 3 2s are 6, तो 5x is equal to 6, this implies that x is equal to 6 by 5, x is equal to 6 by 5, यह वाली value जो है, अगर आप इसमें put कर दें, यह वाली value अगर आप इसमें put कर दें, किसी भी queen में, for example, y is equal to 2x plus 4 में put कर दें, तो y is equal to 2 into 6 by 5, plus 4, इसका मतलब है, यह मारे पास बन जाएगी, multiply by 5 करें इसको भी, और divided by 5 भी करें, तो y is equal to 12, and 5 4s are, 5 4s are 20, so, विया जाएगा, 12 plus 20, अवर 5, तो that is equal to 32 by 5, ठीक है, इसका मतलब है, यह जो आपका, जहां पर point intersect करें, 6 by 5, और 32 by 5, यह वो point of intersections है, जहां पर दोनों lines intersect करेंगी, ठीक है, अब अगर आप देखें, यह point भी आपके पास मुझूद है, यह point भी मुझूद है, तो distance formula apply कर लें, दो points के दरमियान, distance final route करने का, बिलकुल आसान तरीका, जो है, वो क्या है, distance formula, ठीक है, तो यहां से भी हम distance formula apply करेंगे, और उसकी मदद से हम इसको बड़े अराम से solve कर सकते हैं, और हमारे पास क्या है, distance in between point and line, ठीक है, इसका मतलब है, d हमारे पास आजाएगा, square root of, sorry, d हमारे पास आजाएगा, d हमारे पास आजाएगा, square root of, square root of, आप, चले, 6 minus 6 by 5, whole square, plus 4 minus 32 by 5, whole square, ठीक है, तो यहां से अगर आप देखें, तो 6 का square, I mean 6, 30 number equal करें, तो यह बन जाएगा, 30 over 5, minus 6 over 5, 5, square, और इसी तरह से, plus, इसका करें, तो यह 5 आजाएगा, तो 5, 4, 20, 20 minus 32 by 5, whole square, ठीक है, अब next, यह बन जाएगा, यह तो just simplification है, ठीक है, तो d आजाएगा, आपके पास, 30 minus 6, कितना हो गया, denominator सेम है, तो definitely numerator आपस में, subtract हो जाएगे, 30 minus 4, 24, over 5, square, 24, over 5, square, plus, 20 minus 32, कितना हो गया, minus 12, over 5, square, ठीक है, तो d किसके इकुल आजाएगा, d आजाएगा, square root of, square root of 24, यहाँ पर हमारे पास कर्कुलेटर मुझूद है, ठीक है, 24 का square कितना हो जाएगा, बलके 20 divided by 5 कर लें, ठीक है, is equal to 4.8, इसका multiply by 4.8 कर लें, 4.8 कर लें, तो यहाँ पर काज, 23.04, 23.04, plus, minus 12, I mean, just 12 by 5 कर लें, because negative, जो हो square के वें से positive हो जाएगा, तो 12 divided by 5 कितना हो गया, 2.4 multiply by 2.4, यह किसके को लागा, 5.7, 5.76, 5.76, इसमें, अगर हम add कर दें, plus करें, 23.04, 23.04, तो यह किसके को लाजाएगा, 28.8, इसका square root करेंगे, तो 5.336, D equal आजाएगा, 5.336, यह D, इसका negative positive अपनी यूज़ करेंगा, बगर दिस्टन्स के नेवर भी negative, दिस्टन्स नेगरिव नहीं होता, इसलिएम इसको positive ही लेंगे, तो distance is equal to 5.336, उस line और इस point के दिस्टन्स जो 5.336 होगा, ठीक है, यह तो आप एक simple way से यूज़ करतें, लेकिन book में एक simple formula भी given है, जो कि है, अगर आपने distance fine root करना है, तो किसके close होगा, given line, ax plus by plus c का absolute divided by square root of a square plus b square, अगर आप इसको apply करेंगे, इस formula के तो आपके पस फिर भी answer वही आएगा, आपके पस मुझूद है, equation 2x plus 4y, y यह आजाएगा, d is equal to आजाएगा, minus 2x plus y minus 4, ठीक है, आपके पस मुझूद है, minus 4, ठीक है, और points हमारे पास 6 and 4, points हमारे पास 6 and 4, ठीक है, इसको our square root आफ करेंगे, इसका minus 2 का square, और plus b है 1 का square, ठीक है, और यहाँ पर याद रहे, कि point है 6 and 4, तो अब आप fine root कर सकते हैं, बड़े रामचे, d आपके पास आजाएगा, minus 2 times 6 plus 4 minus 4, और 2 का square, 4 plus 1, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, plus 4 minus 4, cancel, तो minus 2 into 6 minus 12, तो इसका absolute है, plus 12 हो जाएगा, plus 12 over square root of 5, अब square root 5 किसके इकोल है, यह देखने पहले, ठीक है, चलें, यहाँ पर directly हम इसको solve करते हैं, scientific में इसको कर लेते हैं, क्लोटर को, तो यह आपके पास आजाएगा, जाए, bracket 12 divided by, divided by 5, 5, यह चलें, पहले हम 1, इसको simply कर लेते हैं, ठीक है, square root 5 किसके इकोल है, 2.23, ठीक है, तो इसका मतलब है, D is equal हो, आज अगर 12 divided by 2.23, ठीक है, तो आप आप कर सकते हैं, 12 divided by 2.236, चलें, 12 divided by 2.236, यह किसके इकोल आगया, 5.366, 5.366, आप देखें, यह भी एक वे है, जिसके तुरू, आप distance in between two points, I mean, point and line का calculate कर सकते हैं, दोनों case में कर आप देखें, 5.336, और यहाँ पर भी 5.366, तो आप दोनों method से कर सकते हैं, जिस तरह से आपको suitable लगे हैं,